नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल, हेलो दोस्तों, मैं दोबारा हाजिर हूँ। इस वक्त मैं आया हूँ अपने एक रिलेटिव के घर में और मैं आपको इस घर की जो दशा है वो दिखाना चाहता हूँ, क्योंकि शायद कुछ लोगों को ये दशा थोड़ी अजीब लगे देखने में। Corona Virus आप जानते हैं भारत में भी पधार चुका है और इतनी तेज़ी से ये फैल रहा है कि अभी तक शायद आपको लगे कि हाँ अभी इतना कहाँ हुआ है, मौतें भी नहीं हो रही हैं, जो हाल Italy china में हुआ है अभी भारत में वक्त लगेगा। पर दोस्तों ये गलत है, हमें इसको समझना पड़ेगा क्योंकि जिस तेज़ी से फैल रहा है, क्या हमारे पास उतने अस्पताल, उतनी बेड, उतनी सुविधाएं हैं जो हम अपने मरीज़ों को दे सकें? खैर, मैं पहले आपको इस पूरे घर से आ, पूरा घर दिखाना चाहूँगा कि इस घर में एक ऐसी अचंभे की बात क्या है जो शायद आपको हंसी भी आए। वो बात है दोस्तों ये ये एक ताला है दोस्तों, आप देख सकते हैं मेन गेट है, ये इस घर का एंट्री गेट है और इतना बड़ा ताला यहाँ लगा रखा है। इधर इस घर की आ, मालकिन बैठी हैं, उधर उनके बरार में उनका भतीजा बैठा है। मैं इन दोनों से बात करके बताऊंगा कि मेन गेट में इतना बड़ा ताला लगाने का आखिर मकसद क्या था। मैम, मकसद क्या था आपका इसके पीछे?
Corona Virus की वजह से बच्चे बाहर जा रहे हैं, इस वजह से बच्चों को सुरक्षित रखने के लिए अपने घर में हमने ताला लगा दिया है।
क्या बच्चे सुन नहीं रहे थे या जब आ, Corona Virus का आपने समझाया उन्हें पहले?
जी हाँ, बच्चे सुन नहीं रहे थे, बच्चे बाहर जा रहे थे, इस वजह से बच्चों को सेफ रखने के लिए हमने अपने घर में ताला लगा दिया है।
क्या नाम है भाई तुम्हारा?
मोहम्मद फरहान।
क्या करते हो पढ़ाई में तुम?
मैं बी फार्मा कर रहा हूँ।
तुम यहीं रहते हो या कहीं और रहते हो यार अभी रह, रुकने आए हो अपने यहाँ?
नहीं, मैं यहीं रहता हूँ, मैं यहीं से स्टडीज़ कर रहा हूँ अपनी। जी।
यहीं स्टडीज़ कर रहे हो। और मैडम क्या लगती हैं तुम्हारी?
ये मेरी फुप्पो लगती हैं।
फुप्पो लगती हैं, ठीक है। फरहान, एक सवाल है, आ, Corona Virus जिस तरह भारत में फैल रहा है, तुम्हें क्या लगता है कि हम तैयार हैं इससे लड़ने के लिए?
जी, मुझे नहीं लगता कि हम पूरी तरीके से तैयार हैं, क्योंकि china की पॉपुलेशन और इंडिया की पॉपुलेशन काफ़ी हद तक सिमिलर है, पर जैसे Italy की पॉपुलेशन काफ़ी कम है और वहाँ पर भी लोग पूरी तरीके से इन पूरी तरीके से इन्फेक्ट हो चुके हैं, पर वो उनकी फैसिलिटीज़ पूरी नहीं हो पा रही उनके लिए। तो हमारा तो पॉपुलेशन फिर भी बहुत ज़्यादा है उनके मुकाबले, तो मुझे नहीं लग पाता कि अभी हमारी फैसिलिटीज़ और हमारे हॉस्पिटल्स इतने हैं कि हमारी सही से हमारा इलाज हो पाए।
ठीक है, तुम जवान हो, तुम्हारे दोस्त यार होंगे, फ़ोन करते होंगे, बाहर बुलाते होंगे, घूमना फिरना खेलना, तो अब कैसे जाओगे जब फुप्पो ने गेट पे ताला लगा दिया है?
जी, शुरुआत में दोस्तों की कॉल्स आती थी और मैं बोलता था फुप्पो से कि बाहर जाने दीजिए, पर अब जब से ये थोड़ा फैल रहा है, जैसे कि अभी भी बाईस ट्वेंटी थ्री तारीख को जनता कर्फ्यू की हमारे सरकार ने वो करी है, वैसे ही मुझे लगता है कि हाँ घर पे ही रुकना चाहिए, क्योंकि सेफ्टी फर्स्ट है इंसान के लिए।
ठीक है, जनता कर्फ्यू के बारे में क्या लगता है, ये अच्छा स्टेप है प्रधानमंत्री का?
जी, ये काफ़ी, अगर लोग इसका पालन ढंग से अगर तो ये काफ़ी अच्छा स्टेप हो सकता है।
ठीक है, मैं एक और भाई बैठे हैं यहाँ, आपका नाम क्या है भाई?
शॉन।
शॉन, आप इनके बड़े भाई हैं मेरे ख्याल से, अभी बताया मुझे।
जी।
तो मैंने अभी उन्होंने ये भी बताया कि आप बाहर अभी आपका विदेश में आना जाना लगा रहता है, तो विदेशों को देख के और भारत को देख के क्या लगता है हम कितने तैयार हैं इस वायरस से लड़ने के लिए?
बिल्कुल भी तैयार नहीं है।
कैसे?
ले <clears throat> मैं बैंकॉक गया था अभी आ, मार्च में स्टार्टिंग मार्च फ़र्स्ट मार्च को गया था एंड फोर मार्च को बिकॉज़ ऑफ़ कोरोना वापस आ गया। तो वहाँ पे गवर्नमेंट ने सबको आइसोलेशन के लिए दे रखा है clubs bar everything was closed that's why मैं जल्दी आ गया। बट यहाँ पर गवर्नमेंट के ऑर्डर के बाद भी लोग बाहर निकल रहे हैं, रात को मार्केटों में घूम रहे हैं, फैमिली के साथ शॉपिंग कर रहे हैं, जैसे गवर्नमेंट ने उनको पैंडमिक के लिए आइसोलेशन के लिए नहीं बोला, हॉलीडे बोल दिया, भैया हॉलीडे जाओ, आप शॉपिंग करो, फैमिली के साथ घूमो, घूमने फिरने जाओ, स्नैप्स डाल रहे हैं, रेस्टोरेंट्स में जाके खा रहे हैं, ऑर्डर कर रहे हैं ऑनलाइन। गवर्नमेंट बोल रही है आप अपने वहाँ पर आइसोलेट हो जाइए घर के अंदर, बिकॉज़ सेवेंटी टू आवर्स लगते हैं Corona Virus को मरने के लिए, जब वो एक बार कहीं पे चल जाता है तो। अब मैं भी यहाँ पर अपना विजिट करने के लिए आया था और मैं भी यहाँ पर बंद पड़ा हूँ। मुझे पता चला आगे कि संडे को क्या नाम है, कल वो जनता कर्फ्यू है, तो मैं यहाँ से निकल ही नहीं सकता, मैं अपने घर भी नहीं जा सकता।
क्या लगता है ये अच्छा स्टेप होगा जनता कर्फ्यू?
बिल्कुल बहुत अच्छा स्टेप होगा।
कैसे, क्या इससे वायरस मर सकता है?
जो पब्लिक ट्रांसपोर्ट में जो लोग चलते हैं, रो रोज़ चलते हैं, और सपोज़ किसी को Corona Virus है और वो पब्लिक ट्रांसपोर्ट यूज़ कर रहा था और वहाँ पर जहाँ भी उसने हाथ लगाया हुआ तो और जितना भी पब्लिक उसको वहाँ पे हाथ लगाएगा उसको भी हो सकता है। तो आप एक दिन का गैप दे देंगे तो उस चीज़ को क्लीन करेंगे, तो क्लीन करेंगे तो फिर प्रॉब्लम नहीं है ना फिर किसी भी पब्लिक को, आगे उसको कंट्रोल कर लेंगे डिजीज़ को, चेन कट हो जाएगी।
ठीक है, एक आखिरी सवाल, क्या आपके हिसाब से क्या मेजर्स होने चाहिए इसको रोकने के लिए भारत में, जो इस वक्त अभी शुरुआती चरण पे है?
जो जो मेजर्स china ने एंड Italy ने आफ्टर फोर थाउजेंड डेथ के बाद लिए थे, वो इंडिया को अभी लेने चाहिए। लाइक कि बिल्कुल ऑफिस की गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ हो, चाहे कुछ गवर्नमेंट जॉब्स को छोड़ के लॉस को, यानी कि बाकी जितने भी जॉब्स हैं प्राइवेट सेक्टर हो गया, सब बंद कर लेना चाहिए, सब आइसोलेट, बिल्कुल सारे रोड्स क्लोज होने चाहिए ताकि लोग घर से बाहर ही नहीं निकलें। रेस्टोरेंट, शॉप, शॉपिंग स्टोर्स, ये सब बंद होने चाहिए। लोगों को बाहर मिलने का बहाना ही नहीं मिलेगा, सब कुछ बंद होगा तो।
ठीक है, मैंने अभी मोहम्मद फरहान से बात की थी, वो मेरे साथ एक और बात शेयर करना चाहते हैं, तो क्या बात थी फरहान भाई?
सर मैं एक बात शेयर करना चाहूँगा आपके साथ और आपके चैनल के व्यूअर्स के साथ। सर अभी कुछ टाइम पहले मैं सुपरमार्केट गया था कुछ सामान घर की ग्रोसरीज़ लेने, तो वहाँ पर मैंने एक चीज़ नोटिस करी कि लोग वहाँ पर और अपना एक्सिस में सामान ख़रीद रहे हैं। जैसे उनकी अगर नीड सिर्फ पाँच किलो ची पाँच किलो चावल की है तो पंद्रह किलो बीस किलो वहाँ पर से सामान ख़रीद रहे हैं। तो वहाँ पर मैं मैंने ये सोचा कि ऐसा क्यों हो रहा है और लोग इतने ज़्यादा अंधविश्वास इतने ज़्यादा अफवाहों पर ध्यान दे रहे हैं, क्योंकि हमारी सरकार ने ये बात बोल दी है कि सिर्फ ग्रोसरीज़ बंद नहीं होंगी। अगर लॉकडाउन होती भी है कंट्री कंट्री या स्टेट कोई लॉकडाउन होती भी है तो ग्रोसरीज़ और जो यूज़फुल नीड्स हैं वो बंद नहीं होंगी।
जब भी लोग इतना ज़्यादा अफवाहों पर ध्यान दे रहे हैं कि एक तारीख से कुछ नहीं मिलेगा, महंगा हो जाएगा, महंगा तो अब भी है, जो तीस रुपये किलो प्याज मिलती है वो आज मैं पचास रुपये किलो लेकर आया हूँ, तो ये भी महंगा है। पर वो बात टॉपिक नहीं है। टॉपिक ये है अगर हमारी वजह से अगर हम ज़्यादा सामान ख़रीद रहे हैं, हमारी वजह से जिसको ज़रूरत है उसको ना मिल पाए तो फिर वो गलत होगा। तो ये बात मैं आपसे शेयर करना चाहूँगा। वो सुपर मार्केट ज़्यादा बड़ा नहीं है, छोटा है, और उसमें इस कदर भीड़ थी आज, इस कदर क्राउड था वहाँ पर कि अगर कोई इन्फेक्टेड पर्सन है तो उससे किसी और को ज़रूर इन्फेक्ट इन्फेक्शन हो सकता है, क्योंकि लो जन सरकार ने ये घर में रहने के लिए बोला है ताकि लोग इन्फेक्ट ना हो, और वो लोग बाहर जा रहे हैं, शॉपिंग करने जा रहे हैं, कुछ भी करने जा रहे हैं, तो वो और इन्फेक्शन लेकर ही आएंगे, क्योंकि इतनी कम जगह में इतने ज़्यादा लोग थे वहाँ पर। जी।
ठीक है दोस्तों, ये मैंने आपको दिखाया है, एक घर था जिसमें बात शुरू हुई थी जो मेन गेट पे ताला लगाने से। एक माँ की पहल थी कि ताकि उनके जो बच्चे हैं वो सुन नहीं रहे थे। Corona Virus इस तरह फैल रहा है, भीड़ भड़ाके में जाने से रोकना। सरकार ने भी कहा है कि आप भीड़ भड़ाके में ना जाएं, पब्लिक ट्रांसपोर्ट्स का इस्तेमाल ना करें, अपना आपको सेल्फ आइसोलेट करें। पर जो पब्लिक है वो अभी भी अपना जो योगदान है वो दे नहीं पा रही है। यही कारण है कि हमारा जो भारत में जो Corona Virus है वो इतनी तेज़ी से बढ़ रहा है। अब भी आप मार्केटों में देखिए, रोडों पे देखिए, वही जाम है, वही भीड़ है, वही लोग घूम रहे हैं। समझ में नहीं आ रहा है कि लोगों के दिमाग में क्या चल रहा है। क्या ज़रा सा भी डर नहीं है? क्या Italy की हालत नहीं देखी है? क्या china की हालत नहीं देखी है? china वालों ने कंट्रोल कर लिया है, पर भारत में जिस तरह कदर बढ़ रहा है, कंट्रोल होना बहुत मुश्किल हो जाएगा अगर स्टेज थ्री पहुंच गई। आप अपने ऑफिसेज भी जा रहे हैं, जब ऑफिसेज ने कह दिया घर पे रह के काम करिए तो घर पे रहिए ना। इकनॉमी गिर रही है, सबको पता है, बहुत दिनों से गिर रही थी। इकनॉमी उठ जाएगी, साथ मिल के उठ जाएगी, कोई दिक्कत नहीं है, पर ज़िंदगी है तो सब कुछ है। ये जो पहल थी ताले की दोस्तों, एक बहुत अच्छी पहल थी इस घर से, जो आपको, हमको, सबको शुरू करनी चाहिए। अगर बच्चे नहीं सुन रहे हैं तो ताला लगाइए घर में, ताकि बच्चे घर के बाहर ना निकलें और इन्फेक्शन आगे ना बढ़े। हमें यही रोकना पड़ेगा और यही साथ मिलकर सरकार के साथ हमें इस इन्फेक्शन को आगे बढ़ने से रोकना है, ख़त्म करना है। धन्यवाद।